जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार the logical science में। मैं हूं आलोक सिंह आतीश और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आप सबों के सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन कि गुरुजी इस बार group d exam का Cut off क्या रहने वाला है। बहुत सारे मित्रों ने लगातार कमेंट भी करा है वीडियो के नीचे और बहुत सारे मित्र व्हाट्सएप पे मैसेज भी किए हैं कि गुरुजी आपके अनुसार Cut off क्या होगा। तो पहला चीज़ तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि मैं कोई भगवान नहीं हूं कि हमारे अनुसार Cut off क्या रहेगा। Cut off जो है वो रेलवे बोर्ड जारी करेगा और यहाँ पे जितने भी लोग वीडियो बना रहे हैं उसके अनुसार से Cut off जो है वो सुनिश्चित नहीं होगी, क्योंकि आपका cut off number of student कितने अपीयर हुए हैं एग्जाम में इस पे डिपेंड करेगा, उनका रॉ मार्क्स क्या आ रहा है इस पे डिपेंड करेगा, शिफ्ट का लेवल कैसा रहा है इस पे डिपेंड करेगा और, और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिस पे डिपेंड करेगा। और एक चीज़ और मैं क्लियर कर देना चाहूँगा कि मेरा कोई रेलवे में अपना आदमी नहीं बैठा हुआ है। बहुत सारे लोग बताते हैं कि हमारा रेलवे बोर्ड में विश्वसनीय सूत्र बैठा हुआ है जो हमको बता रहा है, तो हमारा इस तरह का कोई लिंक नहीं है और हमारा इस तरह का कोई सूत्र नहीं। आप कहेंगे सर फिर आप Cut off पे कैसे चर्चा करेंगे? तो मैं आपको Cut off के लिए कोई फिक्स नंबर नहीं बताने वाला हूं। मैं आपको एक अप्रॉक्स आइडिया दे सकता हूं कि हाँ अगर आपका स्कोर इसके बीच में है तो आप कहीं ना कहीं सेफ जोन में हैं और आप पीईटी की तैयारी कर सकते हैं। आप कहेंगे ये आइडिया आप किस बेस पे देंगे? तो अभी से चार दिन पहले मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था यूट्यूब पे, जिसमें लगभग दस हज़ार बच्चों ने पार्टिसिपेट करा था। दस हज़ार बच्चों ने वोट दिया है और वोट में किस तरह से मैंने क्या बोला था वो सारी परसेंटेज आप सभी देख रहे होंगे। मैंने आपको चार ऑप्शन दिए थे कि आपका railway group d में रॉ मार्क क्या है, पैंसठ से सत्तर के बीच, या फिर साठ से पैंसठ के बीच, या फिर पचपन से साठ के बीच, या फिर पचपन से नीचे। तो आप सभी देख रहे होंगे कि जो पचपन से नीचे हैं उसमें लगभग 57% स्टूडेंट ने वोट करा है, पचपन से साठ के लिए लगभग 20% स्टूडेंट ने वोट करा है और साठ से पैंसठ के लिए लगभग 12% स्टूडेंट ने वोट करा है और पैंसठ से सत्तर के लिए लगभग 11% स्टूडेंट ने वोट करा है। तो कुल मिला के आप ये कह सकते हो कि गुरुजी आपके पास जो दस हज़ार बच्चों ने वोट करा है उसमें जो सबसे ज़्यादा परसेंटेज तगड़ा है वो किसका है? तो सर वो है बिलो 55 नंबर वाले का, यानी कि 57% स्टूडेंट ऐसे हैं, दस हज़ार में से सत्तावन सौ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका स्कोर कितना आ रहा है सर, तो 55 से नीचे आ रहा है। बाकी पैंसठ सत्तर वाले 11% है, साठ से पैंसठ वाले 12% हैं और 55 से 60 वाले 20% है। तो कहीं ना कहीं आप इस डाटा को देख करके ये अंदाजा लगा रहे होंगे कि Cut off क्या रहने वाला है। ध्यान दीजिएगा कि जो आपका Cut off बनेगा वो बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंड करता है। बहुत सारे लोग अलग-अलग तरह से अपने-अपने हिसाब से कैलकुलेट कर रहे हैं।
हालांकि वो अलग मैटर है, कैलकुलेट करने दीजिए, लेकिन मैं आप सबों से बस इतना ही कहूंगा कि अगर आपका स्कोर, अगर आपका स्कोर 50 प्लस है, अगर आपका स्कोर 50 प्लस है तो आप बेहिचक पीईटी की तैयारी कीजिए। मैं आपको कोई बरगला नहीं रहा हूं और ना मैं आपको कोई एक फिक्स नंबर बता रहा हूं कि हाँ आपका 30 नंबर है तो हो जाएगा, आपका 40 नंबर है तो हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा कि कर्म करना आपके हाथ में है, फल की चिंता करना आपके हाथ में नहीं है। फल जो है वो दूसरे पे डिपेंड करता है। तो इस चीज को आप हमेशा अपने माइंड में रखिएगा। और अगर आप 50 प्लस स्कोर करके आए हैं या आपका 50 प्लस आ रहा है नंबर, चाहे आप किसी भी जोन से हैं, कहीं से भी हैं, तो मेरे मित्र आप बेहिचक पीईटी की तैयारी कीजिए, इसमें कोई शक आपको नहीं होना। आप कहेंगे सर आप ऐसा काहे बोल रहे हैं? हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं कि हमारे पास दस हजार बच्चों ने वोट करा तो उसमें लगभग सत्तावन सौ, आप कह सकते हो कि आधा से भी ज्यादा है, सात परसेंट आधा से भी ज्यादा है, सत्तावन सौ बच्चों का स्कोर पचपन के नीचे आ रहा है, सत्तावन सौ बच्चों का रिजल्ट जो स्कोर है वो पचपन से नीचे आ रहा है। तो मेरे मित्र आपकी जो ये वैकेंसी है वो वैकेंसी एक लाख स्टूडेंट के लिए, यानी कि एक लाख बच्चों को उसको लेना है। तो जाहिर सी बात है कि एक लाख जो बच्चे होंगे उनका नंबर सबका तो साठ सत्तर अस्सी नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट डिसअपियर भी हुए हैं एग्जाम में, वो एग्जाम नहीं दे पाए हैं किसी कारण से। और भी बहुत सारा फैक्टर है जिस पे कहीं ना कहीं आपका Cut off डिपेंड करने वाला है। पहला तो स्टूडेंट अब्सेंट है सर, पहला फैक्टर ये कि स्टूडेंट अब्सेंट हैं, और दूसरा फैक्टर ये कि कुछ शिफ्ट इजी रहे हैं, कुछ शिफ्ट मॉडरेट रहे हैं और कुछ शिफ्ट आपका टफ रहा है। तो अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो सभी स्टूडेंट के लिए क्वेश्चन बराबर होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे मसला तो इजी, मॉडरेट और टफ का आ रहा है, तो कहीं ना कहीं इस हिसाब से भी कुछ ना कुछ तय होगा। और दो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये कि रेलवे ने बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है, रेलवे ने बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है। तो सर ये भी एक बड़ा फैक्टर है आपके Cut off को निर्धारित करने का, क्योंकि जिस क्वेश्चन का आंसर रेलवे ने गलत दिया है, अगर कोई एक भी बच्चा उस पर ऑब्जेक्शन करता है तो कहीं ना कहीं अगर बोर्ड उस पर सही तरीके से, निष्पक्ष तरीके से संज्ञान में लेता है तो वो नंबर सभी बच्चों को मिलना चाहिए, क्योंकि अमूमन एग्जाम में तो यही होना चाहिए कि अगर एक कोई क्वेश्चन गलत है तो वो सभी बच्चों के लिए गलत है। तो सबसे बड़ा फैक्टर कहीं ना कहीं ये भी है कि यहां से भी आपको फायदा होगा, अगर क्वेश्चन गलत बोर्ड संज्ञान में लेता है तो वो नंबर सबको मिलना चाहिए। और दूसरी बात कि बहुत सारे मित्र अब्सेंट भी हुए हैं किसी ना किसी कारण से, और जो ये आपका इजी, मॉडरेट, टफ ये सब चीज रहा है, तो इन सबको मिला करके अगर आप ओवरऑल परसेंटाइल की बात करेंगे तो आपको लगभग मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ऐसे मिल जाएंगे जिसका स्कोर या तो 50 प्लस रहा है या 55 से नीचे रहा है। ऐसा नहीं है कि बच्चों ने स्कोर नहीं करा है, बहुत सारे बच्चे अपने पास भी हैं जिनका स्कोर कार्ड भी मैं आपको दिखा सकता हूं, उन्होंने चौहत्तर नंबर भी लाया है, इकहत्तर नंबर भी लाया है। अभी आज सुबह ही एक बच्चे से बात हुई थी, वो झारखंड के रामगढ़ के हैं, उनका एनटीपीसी नहीं हो पाया था किसी कारण से, तो ये साइको वाला नहीं हो पाया रिजल्ट, लेकिन ग्रुप डी में उनका 71 है। तो सर कहीं ना कहीं उसका तो सीट फिक्स है, लेकिन आप लोगों को भी यहाँ पे चिंतित होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो एक लाख वैकेंसी है उसको सरकार को भरनी है, तो कहीं ना कहीं वो अपना जो कटअप बनाएगा वो वैसे स्टैंडर्ड से चूज करेगा ताकि उसका वैकेंसी भी फिलअप हो जाए और किसी का नुकसान भी ना हो। तो मैं सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पे कट ऑफ के बारे में इतना सा कहना चाहूंगा कि अगर आपका स्कोर 50 प्लस है तो बिना किसी से पूछे हुए, बिना किसी चीज से डरे हुए आप पीईटी की तैयारी कीजिए। और जो मैंने आपको पहले बोला कि कर्म करना आपके हाथ में है, लेकिन फल की चिंता करना या फल जो है वो आपके हाथ में नहीं है। तो इसीलिए अब अगर आप 50 प्लस स्कोर में हैं, अगर आपका 55 है, 57 है, 58 है या 50 के आसपास है, तो आप सर पीईटी का तैयारी कीजिए। आप कर्म ही तो कर रहे हैं, एक कर्म आप करके आए हैं, दूसरा आपको कर्म करना है, तो दूसरे के लिए आप अपने अपने माइंड को प्रिपेयर कीजिए। अगर रिजल्ट आता है, फाइनल लिस्ट में आपका नाम रहेगा तो सर खुशी की बात है, नहीं अगर ऐसा कुछ इशू होता है तो सर खुश नहीं होना है सर, क्या होगा फिर हम अगले एग्जाम के लिए प्रिपेयर करेंगे। बहुत सारे बच्चे डिमोटिवेट हो जाते हैं, कुछ बच्चों ने कमेंट भी करा था कि गुरुजी मैं सुसाइड कर लूंगा, ये वो दिस दैट. तो भाई मेरे, ये आपकी मूर्खता है, ये आपकी मूर्खता है। अभी बहुत सारे मित्र पापा पे डिपेंड होंगे और आपके पापा आपके लिए चाहे जैसे करें, आपको दो बात सुना करके करें, मतलब या प्यार से करें, गुस्सा से करें, कर तो रहे हैं ना। और एक बात बताओ कि एक ग्रुप डी एग्जाम के खत्म हो जाने से आप सुसाइड ही कर लोगे तो जो आपके पापा हैं, आपके फैमिली है, उस पर क्या बीतेगा? और ये कायरता वाली बात हो जाती है कि सर मैं डिमोटिवेट हूँ, फलना हूँ, चिलना हूँ, बट इस तरह की बातें कौन करता है यार। एक स्टूडेंट का हमेशा नेचर होना चाहिए जुझारूपन वाला स्थिति। जब तक आपके अंदर स्ट्रगल करने की कैपेसिटी नहीं आएगी, जुझारू बनने की क्षमता नहीं आएगी, आप अपने जीवन में सक्सेस नहीं हो पाओगे। सर आप अभी अपने फैमिली पे डिपेंड हैं और एक एग्जाम आपका खराब गया है तो इस वजह से आपके अंदर बहुत सारे नेगेटिव थॉट आते हैं। मेरे बारे में आप जरा सा सोचिए, मैं अपने फैमिली पे आज आठ साल से डिपेंड नहीं हूँ और हमारे लाइफ में ऐसा भी सिचुएशन आया है कि सर मैं बैंकरप्ट हो गया था, मेरे पास एक रुपया भी नहीं था और यहाँ पे हमको हर मंथ फाइव थाउजेंड प्लस रेंट भरना पड़ता है।
आप सोच सकते हो कि उस समय हमारी स्थिति क्या रही होगी, हम भी सोच लेते हैं अरे अब कुछ नहीं है हमारी ज़िंदगी में, अब हम यहाँ से अपना ज़िंदगी ख़त्म कर लेते। तो ऐसा नहीं होता है। तो जितने भी बच्चों को निगेटिव थॉट माइंड में आ रहा है, भाई मेरे प्लीज़ आप इन सब चीज़ों को, निगेटिव थॉट को दूर भगाइए। ज़िंदगी में और भी बहुत सारी चीज़ हैं जिसको आप अच्छे से कर सकते हैं और जहाँ पे आप मास्टर बन सकते हैं। तो पहला चीज़ तो मैं आपको बहुत ज़्यादा भाषण यहाँ पे नहीं देना चाहूँगा, सिर्फ और सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि जितने भी बच्चे हैं जिनका भी 50 प्लस स्कोर आ रहा है या 50 से थोड़ा बहुत नीचे आ रहा है, आप पीईटी की तैयारी कीजिए, कर्म अपना कीजिए सर, फल की चिंता आप ना करें और बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। आप आगे की वैकेंसी के लिए खुद को प्रिपेयर करें। और हाँ, एक बात और कहना चाहूँ कि जितने भी बच्चे इस बार मार खाए हैं एग्जाम में, ग्रुप डी जैसे एग्जाम में, जबकि आपने तीन साल से तैयारी करा है, तो जितने भी बच्चे मार खाए हैं, जो भी अपने नंबर से संतुष्ट नहीं है, यहाँ पे उनको जरूरी है खुद का अवलोकन करने की। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि आप हमसे झूठ बोल सकते हैं, फैमिली से झूठ बोल सकते हैं, लेकिन अपने आप से झूठ नहीं बोल सकते। तो इसीलिए अगर आपका एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया, आपको लग रहा है कि सर हमारा कम नंबर आया है और ज़्यादा नंबर आना चाहिए, तो आप खुद का अवलोकन करें सर कि आपने गलती कहाँ पे की है। चाहे आपका पढ़ने का तरीका हो या फिर आपने जो बुक पढ़ा है या फिर जो आपका कंटेंट रहा है, कहीं ना कहीं तो फॉल्ट रहा होगा। तो सर अभी समय है आपके पास आगे के एग्जाम के लिए, क्योंकि आगे आपका एएलपी की वैकेंसी आने वाला है, टेक्नीशियन का वैकेंसी आने वाला है, बहुत सारे ऐसे और भी वैकेंसी हैं जो देखने को मिलेंगे। तो आप उस गलती को आगे के एग्जाम में ना दोहराएं, एक बार आप खुद का अवलोकन करें कि हमारा नंबर कम क्यों आया, और फिर जिंदगी को एक नए सिरे से शुरुआत करें सर, मजा आ जाएगा लाइफ। बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है सर, और बहुत ज़्यादा परेशान होने की भी ज़रूरत नहीं है। आपने अच्छा कर्म करा है तो ऑब्वियस सी बात है कि फल आपको जरूर मिले। और रही बात कि सर आपने तो कोई कट ऑफ फिक्स नंबर बताया नहीं, तो सर हमारा रेलवे में कोई रिश्तेदार नहीं बैठा हुआ है और ना ही हम इतने बड़े लोग हैं कि हमारा रेलवे में विश्वसनीय सूत्र बैठा हुआ है जो हम आपको यहाँ पे एक फिक्स डाटा बता दें। मैंने अप्रॉक्स आपको बताया कि 50 प्लस अगर आपका स्कोर है तो सर आप पीईटी की तैयारी कीजिए, आपके लिए बेस्ट रहेगा, बहुत ज़्यादा चिंतित होने की जरूरत नहीं। बाकी उम्मीद करते हैं कि ग्रुप डी का कट ऑफ क्या रहने वाला है, आप सभी कहीं ना कहीं आइडिया लगा रहे होंगे। और एक हमारे ही समकक्ष मित्र हैं, उन्होंने बहुत अच्छा प्रयास करा है कट ऑफ को लेकर के, और कहीं ना कहीं उन्होंने जेन्युइन प्रयास करा है, क्योंकि उनके पास लगभग बीस इक्कीस हज़ार बच्चों का डाटा रहा है। तो उनका जो डाटा है आप सभी समझ रहे होंगे, इतने भी आ, मतलब आप लोग अवेयरनेस की कमी नहीं है आप लोगों में, आप लोग बहुत सारे चैनल को विजिट करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा प्रयास करा है सर, इनके लिए उनको हमारे तरफ से तहे दिल से धन्यवाद। और बाकी के जो लोग हैं वो हवा में उड़ा रहे हैं, तो उड़ने की ज़रूरत नहीं है सर, बस आप अपना काम कीजिए, आगे सर सब अच्छा होगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice day.